Doing business without spending money means investing in time, यानी बिना पैसा खर्च किए व्यापार करने का अर्थ है समय पे निवेश करना, यानी time is more valuable than money, क्योंकि समय धन से अधिक मूल्यवान है। और ये चीज़ अक्सर आप देखे होंगे, सपोज कुछ दोस्त मिलकर एक पार्टी के लिए पैसों की अरेंज कर रहे हैं और सारे दोस्त अपने अपने पैसों की कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, परंतु एक दोस्त बोले ना मेरे पास पैसा है ना मैं पैसा दे सकता हूँ, परंतु मैं अपना टाइम दे दूँगा, यानी दो तीन घंटा या फिर जितना भी टाइम लगे मैं खुद रहकर इस काम को कर लूँगा। यानी समय का वो वैल्यू है जो पैसे से अधिक मूल्यवान है। यानी अगर आपके पास पैसा नहीं है तो फिर पैसा कमाने के लिए आपको टाइम पे इन्वेस्ट करना होगा, और ये टाइम आप इन्वेस्ट करेंगे ऑनलाइन पे, यानी OnlineReselling business पे। देखिए 2023 में आप घर बैठे OnlineReselling business का करके आप पैसा कमा सकते हैं, परंतु ये काम आप कैसे करेंगे, यानी ऑनलाइन आप कैसे पैसा कमा सकते हैं, इसका बेस्ट तरीका क्या है, आज इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो video के अंत तक जुड़े रहिए मेरे साथ। नमस्कार, मैं Bijay Kumar, business consultant, Sikhle Business में आपको बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए Reselling क्या होता है। देखिए Reselling का अर्थ है किसी भी सामान का खरीद के फिर से बेचना, यानी किसी भी मैन्युफैक्चरर, होलसेलर या फिर डिस्ट्रीब्यूटर से सामान को लो प्राइस में खरीद के अपने सेल्स और मार्केटिंग के दम पर उस सामान के ऊपर अपना profit मार्जिन जोड़ के कस्टमर को बेच देना। यानी सपोज आप किसी होलसेलर से एक टी शर्ट कर लिया टू नाइन नाइन रुपीज़ में और उसके ऊपर अपना profit मार्जिन जोड़ के फोर नाइन नाइन रुपीज़ में आपने बेच दिया, यानी बीच का टू हंड्रेड रुपीज़ ये आपका profit बन जाता है। और ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है आपका ब्रांड वैल्यू, आपका सेल्स एक्सपर्टीज, आपका मार्केटिंग नॉलेज। यानी सेल्स और मार्केटिंग में अगर आपके पास एक्सपर्टीज है और आप मार्केट को भली भांति समझते हैं तो फिर आप OnlineReselling business को आसान तरीके से शुरुआत कर सकते हैं। और बेसिकली देखिए आपको इसमें कोई स्टॉक रखने की ज़रूरत नहीं होती है, ना ही कोई बहुत बड़ा इन्वेंट्री आपको मैनेज करना होता है, बल्कि जो होलसेलर है उनसे प्रोडक्ट का फ़ोटो लेके आप अपना व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम यानी सोशल मीडिया के थ्रू मार्केटिंग करके कस्टमर को सेल करना होता है। अब देखिए Reselling business के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। देखिए अगर आपके पास लैपटॉप है तो फिर बहुत अच्छी बात है, परंतु हम बात कर रहे हैं बिना पैसे की। तो ऐसे में देखिए आजकल हर किसी के पास स्मार्टफोन होता है और उसमें इंटरनेट भी होता है। और इसके अलावा देखिए आपको एक सेपरेट मोबाइल नंबर लेना होगा, यानी जो मोबाइल नंबर आप इस्तेमाल करेंगे सिर्फ OnlineReselling business के लिए। और इसके अलावा आपको एक मेल आईडी क्रिएट करना होगा OnlineReselling business के नाम पर, जो कि आपके कस्टमर को बिल्कुल प्रोफेशनल लगेंगे। और इसके अलावा सोशल मीडिया अकाउंट यानी फेसबुक और इंस्टाग्राम पे आपका अकाउंट होना चाहिए, खुद का एक यूट्यूब चैनल होना चाहिए, व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट ये तो आपका मोबाइल के अंदर ज़रूर होना चाहिए। और इसके अलावा खुद का वेबसाइट आपका बनाना होगा।
इसके बाद देखिए फ़ोटोग्राफी की ज़रूरत होगी। देखिए फ़ोटोग्राफी Reselling business में बहुत ही महत्वपूर्ण है, यानी जितना अच्छा आप दिखा सकते हो उतना अच्छा आपको एंगेजमेंट मिलेंगे, यानी लोग आपके फ़ोटो के ऊपर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे, तो वहाँ से आपको कस्टमर मिलेंगे जिनको आप अपना प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। देखिए फ़ोटो तो आप डिज़ाइन के साथ डालेंगे, परंतु उसके साथ आपका कंटेंट भी अच्छा होना चाहिए। और इसका आइडिया आपको कहाँ पे मिलेंगे? देखिए इसके लिए आप फ्लिपकार्ट या फिर अमेजन पे विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे वो लोग प्रोडक्ट के नीचे कैसे कंटेंट लिखते हैं, यानी प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन कैसे लिखते हैं, ये आइडिया आप ले सकते हैं। या फिर देखिए सोशल मीडिया के अंदर फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम के अंदर जो लोग प्रोडक्ट मार्केटिंग करते हैं तो वहाँ पर भी आप आइडिया ले सकते हैं वो लोग कैसे कंटेंट को लिखते हैं। इसके बाद ज़रूरत होगी ब्रांडिंग। देखिए ऑनलाइन Reselling business में पर्सनल ब्रांडिंग बहुत ही महत्वपूर्ण है, यानी कस्टमर का ट्रस्ट जीतना बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए शुरुआती में जब आप किसी भी कस्टमर को सेल करेंगे तो उनसे आप फीडबैक ले सकते हैं, टेस्टिमोनियल ले सकते हैं, छोटे-छोटे वीडियो ब्लॉग्स बना सकते हैं और उसे आप अपना सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दीजिए ताकि आए हुए नए कस्टमर को ये भरोसा दिलाएगी। देखिए जिस प्रकार हम अमेजन पे जाते हैं, फ्लिपकार्ट पे जाते हैं किसी भी प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए, तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, उस प्रोडक्ट का रिव्यू को देखते हैं, रेटिंग्स को देखते हैं, उसके बाद फिर हम उस प्रोडक्ट को ख़रीदते हैं। तो बिल्कुल आपको भी ऐसे ही करना होगा। और देखिए ब्रांड अपने आप नहीं बनते हैं, आजकल तो सोशल मीडिया आपको ब्रांड बनाते हैं, आपके आसपास लोग आपको ब्रांड बनाते हैं। यानी ब्रांड बनने के लिए लोगों के साथ रहना होगा, लोगों के बीच में आना होगा। जब आप लोगों के बीच में बार-बार आएंगे तो लोग आपको ऑटोमेटिकली याद रखेंगे। जैसे कि देखिए सपोज आप एक क्रिकेट मैच देख रहे हैं और मैच के दौरान एक ज़बरदस्त ऐड आता है, यानी हर एक ओवर ख़त्म होते ही वो ऐड रन होता है। तो ऐसे में आप दो तीन घंटा यानी पूरा मैच को आप देखते हैं, तो पूरे मैच में देखिए बीस तीस बार वो ऐड रन होता है, यानी मैच ख़त्म होने के बाद ना वो ऐड आपको याद रह जाता है और साथ में वो ब्रांड भी आप याद कर लेते हैं। यानी देखिए सोशल मीडिया के अंदर अपना ब्रांड वैल्यू बढ़ाने के लिए आपको डेली कुछ ना कुछ एक्टिविटी करना होगा, वरना सोशल मीडिया के अंदर थोड़े दिन के बाद लोग आपको भूल जाएंगे। अब देखिए Reselling business को आप कैसे शुरुआत कर सकते हैं। देखिए Reselling business को शुरुआत करने के लिए सबसे पहले आपको प्रोडक्ट चूज करना होगा, यानी कौन सा प्रोडक्ट के साथ आप onlineReselling business को शुरुआत करना चाहते हैं। जैसे कि ladies kurti, jeans and garments, wrist watch, sneaker, electronics item, mobile accessory, bag and purse, artificial jewellery और भी बहुत सारे प्रोडक्ट है। परंतु शुरुआती में किसी एक प्रोडक्ट के साथ आपको onlineReselling StArt करना होगा। अब देखिए जो प्रोडक्ट आप Reselling करना चाहते हैं वो प्रोडक्ट आपको कहाँ पर मिलेंगे। देखिए उसके लिए ना आपको सप्लायर ढूंढना होगा, यानी मैन्युफैक्चरर, होलसेलर या फिर डिस्ट्रीब्यूटर, जो कि आपको गुड क्वालिटी का प्रोडक्ट लो प्राइस में दे और साथ में अच्छे सर्विस भी दे। परंतु ऐसे सप्लायर आपको कहाँ पे मिलेंगे? देखिए इसके लिए आप गूगल पे जाके ढूंढ सकते हैं, इंडिया मार्ट पे आपको मिल जाएंगे, या फिर देखिए आप इंस्टाग्राम के अंदर ना बहुत सारे होलसेलर हैं जो कि अपना प्रोडक्ट मार्केटिंग करते हैं, तो वहाँ पर भी आपको मिल जाएंगे।
परंतु सप्लायर का क्या-क्या चीज़ें देखना चाहिए। देखिए, जो सप्लायर है वो आपको कितना डिस्काउंट के साथ कितना ऑफर दे रहे हैं, या फिर जब भी आप कोई ऑर्डर देते हैं उस ऑर्डर को वो कितना जल्दी फास्ट शिपिंग करवाते हैं। यानी आप अपने कस्टमर को प्रॉमिस कर रहे हैं दो दिन के बाद उनको प्रोडक्ट मिल जाएंगे, परंतु आपका सप्लायर सात दिन के बाद उनको प्रोडक्ट दे रहे हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके अलावा देखिए, अगर किसी कस्टमर का प्रोडक्ट पसंद नहीं आ रहा है, क्या आपका सप्लायर रिटर्न करने के लिए रेडी है, या फिर आपके कस्टमर को कोई डैमेज प्रोडक्ट चला जाता है, क्या आपका सप्लायर उसे एक्सचेंज करने के लिए रेडी है? ये सारी चीज़ें आपको देखना चाहिए। अब देखिए, यहाँ पे आपके मन में एक सवाल आ सकता है कि जो सप्लायर है यानी मैन्युफैक्चरर या फिर होलसेलर, ये अपने प्रोडक्ट को डायरेक्ट भी तो सेल कर सकते हैं, ये रीसेलर के थ्रू अपना प्रोडक्ट क्यों सेल करेंगे, या फिर रीसेलर को ये अपना प्रोडक्ट क्यों देंगे, इसमें इनको क्या बेनिफिट मिलेगा। देखिए, कोई भी मैन्युफैक्चरर जब किसी भी प्रोडक्ट को बना लेता है तो उनका अल्टीमेट गोल क्या होता है कि अपने प्रोडक्ट को एंड कंज्यूमर तक पहुंचाना। और आजकल किसी भी प्रोडक्ट में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, तो ऐसे में बिना मार्केटिंग का सेल्स करना मुश्किल होता है और मार्केटिंग के लिए बजट लगते हैं। परंतु रीसेलर के थ्रू जब अपना प्रोडक्ट को सेल करेंगे तो मार्केटिंग कॉस्ट कम हो जाता है और सेल्स इंक्रीज हो जाता है। अब देखिए, Reselling business में मार्केटिंग, देखिए मार्केटिंग यानी ज़्यादा लोगों को ज़्यादा कीमत पर ज़्यादा माल बेचना, इसी को तो मार्केटिंग कहते हैं। यानी ऑनलाइन मार्केटिंग का उद्देश्य है जो आपका कस्टमर है उनको इतनी अच्छी तरह से जानना और समझना कि आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज उनके लिए फिट है भी या नहीं। और ये कस्टमर आपको कहाँ पे मिलेंगे? ये कस्टमर आपको मिलेंगे सोशल मीडिया पे, यानी आपको सोशल मीडिया मार्केटिंग करना होगा। और सोशल मीडिया के अंदर देखिए फेसबुक और इंस्टाग्राम पे आप मार्केटिंग कर सकते हैं। और फेसबुक इंस्टाग्राम पे ना आपको डेली बेसिस पे अट्रैक्टिव फोटो भी डालना होगा और उस पोस्ट के नीचे यानी उस प्रोडक्ट फोटो के नीचे आपको एंगेजिंग कंटेंट देना होगा ताकि आपके कस्टमर को उस प्रोडक्ट के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर वो ख़रीदना भी चाहते हैं तो फिर आपको पेमेंट ऑप्शन देना होगा ताकि वो आसानी से खरीद सकते हैं। देखिए, कस्टमर चाहे तो आपको कॉल भी कर सकते हैं, आपको व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। यानी कोई भी कस्टमर एक बार अगर आपका किसी भी प्रोडक्ट को ख़रीद लेते हैं, इसका मतलब है वो आप पे ट्रस्ट करते हैं, आप पे भरोसा करते हैं। तो ऐसे में आप उनका नंबर को सेव करके आप डेली बेसिस पे नए नए प्रोडक्ट के बारे में उनको अपडेट दे सकते हैं ताकि वो आपके रिपीटेटिव कस्टमर बने। देखिए, कस्टमर को सेटिस्फाई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक सेटिस्फाइड कस्टमर वो है जो आपसे बार बार ख़रीदारी करते हैं, दूसरे कस्टमर को रेफ़र करते हैं और आपके बिजनेस के एडवोकेसी करते हैं। और इसके अलावा देखिए, आप व्हाट्सएप मार्केटिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि व्हाट्सएप मार्केटिंग जो है ना, ये एक लो कॉस्ट मार्केटिंग आइडिया है। यानी व्हाट्सएप पे देखिए आप कैटलॉग डाल सकते हैं, आप व्हाट्सएप बल्क एसएमएस कर सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू आप फेसबुक इंस्टाग्राम पे भी मार्केटिंग कर सकते हैं। और इसके अलावा देखिए, डेली फ़ोटो और फ्लायर को पोस्ट करने के लिए आपको कुछ टूल्स की ज़रूरत होगी।
और इसके लिए आप कैनवा को इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि कैनवा के अंदर देखिए आपको अलग-अलग डिज़ाइन मिल जाएंगे, बहुत सारे टेम्पलेट मिल जाएंगे जहाँ पे आप फ्लायर को बना के डेली पोस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप काइन मास्टर को इस्तेमाल कर सकते हैं और बल्क व्हाट्सएप को इस्तेमाल कर सकते हैं और डेली पोस्ट को स्केड्यूल करने के लिए क्रिएटर स्टूडियो को भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा देखिए आप इंस्टाग्राम पे रील बना सकते हैं जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा एंगेजमेंट मिलेंगे, यानी इंस्टाग्राम रील को आप पेड ऐड के थ्रू मार्केटिंग कर सकते हैं। और फाइनली देखिए Reselling business में कोई प्रोडक्ट रेंज नहीं होता है, यानी आप अपना सेल्स एक्सपर्टीज और ब्रांडिंग के दम पर जितना चाहे उतना प्राइसिंग लगा सकते हैं। तो ये तो था कुछ डिटेल onlineReselling business को आप कैसे शुरुआत कर सकते हैं। अगर आप इसी प्रकार और भी बिजनेस आइडिया के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक और शेयर जरूर करिए। तब तक के लिए मैं Bijay kumar आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।